ओशन गेट की टाइटन सब्मरीन ने अपना सफर केनिडा के सेंट जॉन पोर्ट से शुरू किया। जिस लोकेशन पे इसको ओशन के अंदर डाइव करना था, ये सेंट जॉन से 700 किलो मिटर तूर नौर्थ अट्लांटिक ओशन में बागे है। और इसी पॉइंट पर थंडे पानी के नीचे ओशन की गहरायों में टाइटनिक का शिप रेक भी मौजूद है। सेटरडे 17 जून 2023 को ये सफर शुरू किया गया और प्लैन के मताबिक अगले दिन संडे को सुबा आठ बजे टाइटन को पानी में उतारा जाना था। आपको यहां बताते चलें कि डाइव से पहले टाइटन में एक मसला नोटिस किया गया था लेकिन उसके बावजूद भी अपनी जान दाव पा लगा कर इसको ओशन में उतार दिया गया। वो क्या मसला था और आखिर पता होने के बावजूद भी यह खतरा क्यों मोल लिया गया। जैम टीवी के वीडियोज में एक बार फिर से खुशाम दी थे। नाज़ीन इस सफर में टोटल पांच लोग मौजूद थे जिसमें एक्शन एवियेशन के फाउंडर हारनिश हार्डिंग भी मौजूद थे। इन्होंने जेफ बेजोस के साथ स्पेस में भी ट्रेवल किया था। दूसरे नमबर पे स्टॉक्टन रश जो ओशन गेट के सीई ओ भी थे। ये अमेरिकन कमपनी ओशन टॉरिजम के लिए सबमर्जिबल्स फरहम करती है। तीसरे नमबर पे 77 साला पॉल हैंडरी थे जिन्होंने पहले भी टाइटानिक को विजिट किया था। ये शिप्रेक के एक्सपर्ट थे और इनको टाइटानिक के बिखरे हुए पार्ट्स की काफी जानकारी थी। और आखर में पाकिस्तानी बिजनिस टाइकॉन शहजादा दाओद अपने बेटे सुलिमान के साथ इसी सबमरीन का हिस्सा थे। 17 जून को डाइव करने से पहले हारनिश हार्डिंग ने इंटरनेट पे अपना आखरी पोस्ट किया था। उनका कहना था कि शदीद सर्द मौसम की वज़ा से उनकी डाइव डिले हो गई है। कल सुबा को जब थोड़े वक्त के लिए मौसम बहतर होगा तो हम डाइव कर जाएंगे। ये पांच लोग अपना शौक पूरा करने के लिए मशूरे जमाना टाइटैनिक का मलबा देखने जा रहे थे। 1912 में डूबने के बाद अगले कई सालों तक इसको तलाश करने की कोशिशें जारी रही। लेकिन एटलांटिक ओशन की हार्श कंडिशन के बाइस ये काम इतना आसान नहीं था। फिर 1985 में जाकर आखिर कार ओशन फ्लोर पे RMS टाइटैनिक का मलबा मिल ही गया। टाइटैनिक अपने पीछे इतने सावालात छोड़ कर गई थी कि अब इनके जवाब तलाश करने का वक्त आ चुका था। दरजनों एक्सपेडिशन्स अरेंज किये गए जिसमें अलग-अलग कंट्रीज के एक्सपर्ट्स और रिसर्चर्स ने टाइटैनिक शिप्रेक का रुख किया। केनेडियन फिल्म मेकर जेम्स केमरान ने 1995 में टाइटैनिक के मलबे के दरजनों दोरे किये और फिर 1997 में टाइटैनिक मूवी रिलीज की गई। रही सही कसर टाइटनिक मूवी की काम्याबी ने पूरी कर दी इसने इतनी धूम मचाई कि अब टाइटनिक के मलवे को खुद जाकर देखना करोडों लोगों का खुआप बन गया यानि ये काम अब सिर्फ रिसर्च के मकसद तक ही महदूद नहीं बलके शिप रेक साइट पर टूरिस्ट भी जाना शुरू हो गए कहा जाता है कि ओशन की गहराई तक जाना स्पेस में जाने से भी ज्यादा मुश्किल है और इसकी सबसे बड़ी वज़ा है पानी का प्रेशर टाइटनिक शिप रेक समंदर की सदा से 4000 मीटर यानि 4 किलो मीटर नीचे है इस गहराई को इमेजन करना हो तो आप बुर्च खलीफा को देखें और समझ लें कि टाइटनिक का मलबा समंदर में करीब 5 टाइम्स बुर्च खलीफा की हाइट जितना नीचे है इस गहराई में पानी का प्रेशर 5800 PSI होता है ये उतना ही प्रेशर होगा कि इनसान के पूरे जिसम पर नहीं बलके सिर्फ एक स्कॉयर इंच के हिस्से पर एक पूरा हाथी खड़ा कर दिया जाए तो अब आप अंदाजा लगा लें कि एक सबमरीन में कितने स्कॉयर इंच होंगे और उस पर कितना ज्यादा प्रेशर परता होगा खेर संडे 18 जून 2023 दुपहर को 12 बजे सबमरीन का सफर स्टार्ट हुआ नॉर्मली टाटैनिक तक पहुँचने में दो घंटे लगते हैं लेकिन एक घंटे 45 मिन्टों के बाद ही मदर शिप पोलर प्रेंस जो के उपर वेट कर रही थी उनका सबमरीन से रापता तूट गया अगर दो घंटे टाटैनिक तक पहुँचने में लगने थे तो सिर्फ 15 मिनट पहले रापता तूटने का मतलब है कि सबमरीन टाटैनिक के काफी करीब पहुँच चुकी होगी समंदर की इस गहराई में सूरज की रोशनी पहुँचना ना मुम्किन है और यहां हर वक्त इंतहाई सक्त अंधेरा होता है इतनी गहराई में वाइरलेस सिगनल का टूटना एक नॉर्मल बात होती है लहाजा पहले इस बात को ज्यादा सीरियस नहीं लिया गया यह पूरा ट्रिप टोटल साथ गंटों का था बारा बज़े से लेकर शाम को साथ बज़े इनको वापस लोटना था लेकिन जब शाम साथ बज़े तक भी टाइटन से कोई रापता ना हुआ और ना ही वो वापस लोटी तो अब उपर खड़ी मदर शिप में मौजूद क्रू के पसीने छूटना शुरू हो गए केनेडियन रिसर्च वैसल पोलर प्रिंस ने टाइटन की तलाश शुरू कर दी 9 बचकर 40 मिंटों पे उन्होंने यूएस कोस्ट गार्ड से रापता करके मदद तलब की अगले दिन मंडे को यूएस और केनेडियन शिप्स और प्लेंज ने पूरे एरिया में एक प्रॉपर सर्च ऑपरिशन शुरू कर दिया उन्होंने सिर्फ समंदर की सताह पर ही नहीं बलके सुनार स्कैनिंग की मदद से पानी के अंदर भी अपनी तलाश जारी रखी इस एरिया में जो कमर्शल वैसल्स थी उनको भी आउडर दे दिया गया कि वो अपनी आँखें खुली रखें अगले दो दिनों तक ये तलाश जारी रही लेकिन टाइटन का कोई अता पता ना चल सका लेकिन फिर एक उमीद की किरन नजर आए वेनेज़ डे 21 जून को सुबह 6 बजे सर्च टीम को पानी की गहराईयों में से कुछ आवाजें सुनाई थी ये आवाजें अंडर वाटर रिडार्स की मदद से सुनी गई थी फोरण आरोवीज को आवाज की डिरेक्शन में भेजा गया लेकिन इस बार भी टाइटन की कोई ख़बर ना मिली अब टाइटन को हमेशा हमेशा के लिए खो देने का डर भरता जा रहा था क्योंके सपमरीन में जितना ऑक्सीजन था वो सिर्फ 96 गंटे या फिर चार दिनों तक का था और इस वक्त तक चार में से तीन दिन गुजर चुके थे लेकिन यूएस कैनेडा और फ्रांस की सर्च टीम्स ने हिम्मत नहीं हारी Thursday 22 जून को दुपहर 12 बजे आरोवी को टाइटैनिक के मलबे के पास भेजा गया वहां पहुंचकर जो देखा गया वो वाकई दिल दहला देने वाला मंजर था 3.48 पीम पर आरोवी जो के टाइटैनिक के मलबे के पास पहुंच चुकी थी उसने टाइटैनिक की दुम का एक हिस्सा टाइटैनिक से सिर्फ 16 सो फीट दूर पड़ा हुआ देखा जो देखने गई थी टाइटैनिक के मलबे को अब उसका मलबा ही पूरी दुनिया में हेडलाइन्स बन गया इसका सिर्फ एक ही मतलब है कि सबमरीन पानी का प्रेशर परदाश ना कर सकी और समंदर की कहरायों में ही फट गई इस खबर ने पूरी दुनिया में जैसे हलचल सी मचा दी ओशन गेट की सेफटी पर कई सवाल खड़े किये जने लगे ओशन गेट के सीईओ स्टॉक्टन रश जो के खुद इस वाके में अपनी जान कवा बैठे हैं उन्होंने 2021 में कहा था कि वो जानते हैं कि उन्होंने टाइटन को बनाते वक्त कुछ रूल्स तोड़े हैं क्योंकि उन्होंने टाइटन को स्टील से नहीं बलके एवियेशन ग्रेड कार्बन फाइबर से बनाया है पर वो इस इंडस्ट्री में कुछ नई इनोवेशन्स करना चाहते थे तभी स्टील को रिप्लेस करके कार्बन फाइबर का इस्तमाल किया गया था पहली बार लॉंच से पहले टाइटन को 5,000 से 10,000 PSI के प्रेशर पे टेस्ट भी किया गया जिसमें वो पास हो गई थी पर एक्सपर्ट्स का मानना है कि ओशन के अंदर हजारों किसम की ताकतें सब्मेरीन पर पड़ती है जिसमें ना सिर्फ प्रेशर बलके पानी का पहाओ भी होता है जो कि लहरों की वज़ा से पैदा होता है इसके हलावा अंदेरे की वज़ा से ये भी हो सकता है कि कोई भारी पत्थर या फिर समंदरी मखलूक सब्मेरीन से टकराई हो कुछ भी हो टाइटन की तबाही की एक वज़ा तो इसका कार्बन फाइबर का हल था लेकिन दूसरी वज़ा इसमें पहले से मौजूद क्रैक्स भी थे जी हाँ टाइटन सब्मेरीन 2019 में कारल स्टेनले नामी एक बिजनिसमेन को भी लेके गई थी और उस वक्त भी उसको ओशन गेट के सी-ई-ओ ही आपरेट कर रहे थे कारल ने बताया कि उस सफर के दौरान जब वो नीचे जा रहे थे तो उनको टाइटन की बौडी में से क्रैकिंग की आवाज सुनाई दी थी उस वक्त उन्होंने इस आवाज पर ज्यादा देहान नहीं दिया क्योंकि उनको ओशन गेट के सी-ई-ओ जिन्होंने खुद ये सबमरीन डिजाइन की थी उन पर पूरा भरोसा था लेकिन इस हादसे के बाद उन्होंने सी-ई-ओन को बताया कि शायद वो आवाज इस बात की वार्निंग थी कि टाइटन की बौडी पानी का प्रेशर बरदाश नहीं कर पा रही अगर ये बात सच है तो इसमें कोई शक नहीं कि टाइटन की बौडी में क्रैक्स पढ़ना पहले से शुरू हो गए थे 2018 में ओशन गेट के एक एग्जेकुटिव ने टाइटन की कारबन फाइबर बौडी के खिलाफ आवाज उटाई थी उनका कहना था कि ये मसला सबमेरीन के फटने से सिर्फ चंद मिली सेकंड्स पहले पता पड़ेगा और हकीकत में भी ऐसा ही हुआ जिस गहराई में टाइटन फटी है एक्सपर्ट्स का कहना है कि उसको फटने में सिर्फ 0.3 सेकंड्स लगे होंगे उमीद है जैम टीवी की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे आप लोगों के प्यार भरे कॉमेंट्स का बेहद शुक्रिया मिलते हैं अगली शांदार वीडियो में